Hello friends, welcome to my channel tech investment. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल पे। आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं mi tv x pro में far field mic कैसे कनेक्ट करें और कैसे यूज़ करें, और अगर far field mic में अगर कनेक्ट नहीं हो रहा है तो क्यों नहीं हो रहा है, far field mic problem in mi tv x pro, इन सभी बातों पे इस वीडियो में बात करेंगे। Far field mic आपके mi tv x pro में है, जिससे, जिसके द्वारा आपके, आप अगर थोड़ा 10 फीट दूर से भी रूम में बोलेंगे ओके गूगल, तो यहाँ पे आपको देख पा रहे हैं ये ब्लिंक करेगा और ये कैच कर रहा है जो हम बोल रहे हैं। यहाँ फ्रेंड ओके गूगल भी बोल सकते हैं।
First you have to unlock your device.
यहाँ पे देख पा रहे हैं आप सब कुछ ये सर्च कर रहा है। हे गूगल भी बोल सकते हैं और कमांड दे सकते हैं। यहाँ फ्रेंड्स ये काफ़ी अच्छा चीज़ है, लेकिन अब ये far field mic आप यूज़ कैसे करेंगे, हमने जो भी कुछ बोला ये सभी अच्छे तरह से कमांड ले रहा है। यहाँ फ्रेंड उसके पहले तो आप यहाँ पे ये देखिए, ये ऑन ऑफ का बटन है। यहाँ फ्रेंड यहाँ पे ऑन ऑफ लिखा है और इसी के नीचे यहाँ पे बटन है, हम आपको दिखाते हैं। फ्रेंड जैसा कि आप ये देख पा रहे हैं ये ऑन ऑफ लिखा हुआ है और इसी के जस्ट नीचे यहाँ पे ये बटन है स्लाइड करने के लिए। इधर आपको ऑन हो जाएगा, इधर रहेगा तो ये ऑफ हो जाएगा, तो इसको आपको ऑन करना है। यहाँ फ्रेंड्स ये far field mic setup ना होने का एक ये भी रीज़न है, बाय डिफ़ॉल्ट ऑफ रहता है, आपको ऑन करना है। अगर ऑफ रहता है तो ऑन रहता है तो कोई बात नहीं। यहाँ पे चारों इंडिकेटर लाइट ब्लिंक करने लगेगा और यहाँ पे माइक का ऑप्शन यहाँ पे लग रहा है। तो फ्रेंड्स और क्या tv में सेटअप करना है, चलिए उसके बारे में। अब friends far field mic use करने के लिए पहले तो आपका यहाँ पे बटन ऑन होना चाहिए और दूसरा वाईफाई कनेक्ट होना चाहिए आपके tv में, क्योंकि ये गूगल से आपके स्पीच को रिकग्नाइज करके tv को कमांड करता है कि आपने जो बोला है वो डिस्प्ले पे आ जाए। यहाँ फ्रेंड far field mic काफ़ी अच्छा आ, आ, सिस्टम है। अगर आपके रिमोट में ये गूगल असिस्टेंट है, इससे अगर आप यूज़ नहीं करना चाहते हैं, आप far field mic use करना चाहते हैं, वॉल्यूम अप डाउन करना चाहते हैं, तो बहुत ही आसानी से होता है। जैसे कि hey Google increase volume fifty percent. तो फ्रेंड जैसा कि आप ये देख पा रहे हैं, ये वॉल्यूम इंक्रीज कर दिया, जैसा कि आप ये देख पा रहे हैं।
Okay.
Hey Google decrease volume at zero percent.
तो तो फ्रेंड जैसा कि आप ये देख पा रहे हैं, ये जीरो परसेंट वॉल्यूम डिक्रीज़ हो गया है। और भी काफ़ी कुछ कमांड दे सकते हैं जो भी आपको अच्छा लगे। लेकिन अब एक पहला तो ये हो गया कि far field mic का बटन आपने ऑन नहीं किया है। दूसरा हो गया कि आपने नेट नहीं कनेक्ट किया है, आप अपने tv में वाईफाई नहीं कनेक्ट किया है, आ, ना कनेक्ट होने का रीज़न। और तीसरा फ्रेंड्स ये है कि आपने यहाँ पे आ, सेटिंग में आके आप सेटिंग में आ जाइए और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं सिस्टम, सिस्टम में आके आप यहाँ पे लैंग्वेज ज़रूर सेलेक्ट कर दीजिएगा, इंग्लिश इंडिया। जी हाँ फ्रेंड्स, लैंग्वेज ज़रूर सेलेक्ट कर दीजिएगा और ये काफ़ी ज़रूरी चीज़ है। उसके बाद आप अपने गूगल प्ले स्टोर में आके, काफ़ी दिन से अपडेट नहीं आया है, मेजर अपडेट नहीं आया है, तो इसलिए आप अपने गूगल प्ले स्टोर में जाके जितने भी ऐप है, सिस्टम ऐप है, उसको तो कम से कम अपडेट कर लीजिए। जी हाँ friends, hey Google open Play Store. तो फ्रेंड जैसा कि आप ये देख पा रहे हैं, ये प्ले स्टोर ओपन हो गया है और यहाँ पे आप जाके जितने भी सिस्टम ऐप है, जी हाँ फ्रेंड्स, और बाकी अपना आप दूसरा ऐप भी अपडेट कर सकते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, और एक एक करके अपडेट करिएगा। जैसे ये tv सेटअप हो गया, गूगल tv एम्बियंट मोड हो गया, Chromecast built in, Android system web view, Google app for Android TV, ये सब ऐप जो है आपको अपडेट करना बहुत ही ज़रूरी है। जी बोर्ड, गूगल कीबोर्ड। उसके बाद जो एक्स्ट्रा ऐप आपने इंस्टॉल किया है उसको भी आप अपडेट करते रहिए, जिससे आपका tv एक स्मूथ वे के तरीके से आपके, आपको विजुलाइज कराएगा, आपका एक्सपीरियंस बेटर होगा। तो mainly friends, far field mic work अगर नहीं करता है तो वो यही रीज़न है कि यहाँ पे या तो ऑफ है या तो आपने tv के वाईफाई को कनेक्ट नहीं किया है। जी हाँ फ्रेंड, tv के वाईफाई को कनेक्ट नहीं किया है। जैसा कि यहाँ पे आप वाईफाई देख पा रहे हैं, अभी ये कनेक्टेड है, तो वाईफाई नहीं कनेक्ट किया है और आपका ऐप वगैरह अपडेटेड नहीं है। तो फ्रेंड्स ये सब आप करिए तो आपके tv में अगर far field mic में प्रॉब्लम आ रहा है तो नहीं आएगा। I hope friends आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो please tech and investment channel को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, लाइक शेयर जरूर करिएगा। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट वीडियो तब तक के लिए।